तो दोस्तों, पिछले साल Galwan घाटी में भारत और चाइना के आर्मी के बीच झड़प के बाद दोनों देशों के बीच में तब से टेंशन बढ़ा हुआ है। और दोस्तों, इस दरमियान ये भी खबर आता रहता है कि भारत और चाइना के बीच में इस टेंशन को कम करने के लिए बॉर्डर में बातचीत भी चल रहा है और कई दौर के बातचीत भी हो चुका है। हाल ही में ये भी खबर आया कि आखिरी बातचीत में भारत और चाइना के बीच में मुद्दों को लेकर सहमति भी नहीं हुआ। और अब दोस्तों, खबर आ रहा है कि पिछले साल Galwan घाटी में जिस एरिया पे इंडियन और Chinese Army के बीच में झड़प हुआ था, उससे करीबन एक किलोमीटर दूर चाइना के तरफ Chinese Army के द्वारा कंस्ट्रक्शन को कंटिन्यू किया जा रहा है। दोस्तों, हाल ही में इन बातों का खुलासा टाइम्स नाउ के एक रिपोर्ट में किया गया। टाइम्स नाउ के इस रिपोर्ट में बताया गया है कि Chinese Army के द्वारा Line of Actual Control में अपने build-up को कंटिन्यू किया जा रहा है और इस बार ये बिल्डिंगों को निर्माण किया जा रहा है Galwan घाटी के झड़प के एरिया से एक किलोमीटर के दूरी पे। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि पिछले साल के झड़प के बाद दोनों देशों के आर्मी के द्वारा इस झड़प के क्षेत्र से विड्रॉल करने के ऊपर समझौता हुआ था, पर अब चाइना द्वारा Galwan घाटी के इसी क्षेत्र से एक किलोमीटर के दूरी पे करीबन दस परमानेंट स्ट्रक्चरों का निर्माण किया गया है। एक्सपर्टों का मानना यह भी है कि ये Chinese Army के विंटर क्वार्टर्स हो सकता है जो चाइना सर्दी के दरमियान इस्तेमाल करने के लिए तैयार कर रहा है। इवन दोस्तों, रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि Line of Actual Control के नजदीक Fukche नामक एक एरिया में चाइना के नए कंस्ट्रक्शनों को देखा गया है, जो बेसिकली observation के लिए या फिर unmanned aerial व्हीकलों को लॉन्च करने के लिए बनाया गया होगा। बेसिकली ये जो कंस्ट्रक्शन है ये Line of Actual Control से करीबन छह किलोमीटर के दूरी पे है, लेकिन पहाड़ियों के चोटी के ऊपर होने के वजह से वहां से Indian Army के गतिविधियों के ऊपर बारीकी से नजर रखा जा सकता है। जबकि दोस्तों, रिपोर्टों में Line of Actual Control के नजदीक बनाए जाने वाले कुछ अन्य कंस्ट्रक्शन या फिर कंस्ट्रक्शन नुमा ऑब्जेक्टों के बारे में भी जिक्र किया गया है, जिनमें Line of Actual Control के नजदीक Mobada La नामक एरिया में Chinese People's Liberation Army के तरफ से निर्माण किए जाने वाले टनल लाइक स्ट्रक्चर का भी जिक्र किया गया। इवन दोस्तों, इसके अलावा ये भी बताया जा रहा है कि Sirijap और Khurnak के बीच में और Moldo और रुडोक के बीच में चाइना के तरफ से रास्ते का भी निर्माण किया जा रहा है, जबकि अलग और एक रास्ता पाराचू नदी के धारा के साथ भी निर्माण किया जा रहा है। जबकि इसके अलावा इस रिपोर्ट में देपसांग एरिया के नजदीक के कंस्ट्रक्शन के बारे में भी जिक्र किया गया है और बताया जा रहा है कि इस एरिया में दो छोटे आकार के कंक्रीट के बिल्डिंग और कुछ टेम्पररी स्ट्रक्चर जैसे कि शेड और बैरक्स को भी देखने को मिला। कुल मिला के दोस्तों, लद्दाख में Line of Actual Control के नजदीक चाइना लगभग हर क्षेत्र में अपने कंस्ट्रक्शन को कर रहा है ताकि चाइना इस क्षेत्र में अपने पकड़ को मजबूत बना सके। और दोस्तों, ये कंस्ट्रक्शन एक तरीके से ये भी दर्शाता है कि चाइना यहाँ पे कोई बड़े मंसूबे के तहत आगे बढ़ रहा है और इन मंसूबों में परमानेंटली इस एरिया में आर्मी के डिप्लॉयमेंट भी हो सकता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।